नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं चहान वीडियोजे इस वीडियो में हम दो चीजों के बारे में बात करेंगे सबसे पहला कि आपका पूरा रिजल्ट क्यों नहीं आया और दूसरे के बारे में बात करेंगे कि आप रिये एवलुशन का फॉर्म किस तरह से बढ़ सकते ह हैं या आपको लगता है किसे अब्याट में आपको मार्क्स गलत दिये गए हैं ठीक उससे पहले में आपको यह पता दू कि अगर आपको पास्टिंग मार्क जानने है तो उसके लिए एक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है उसे देख सकते हैं अगर पहला बात कर लेते हैं कि आपका पूरा रिजल्ट क्यों नहीं आया तो पूरा रिजल्ट जो होता है जैसे कि मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको कि रिजल्ट जो है हमेशा अपडेट में आता है यहां कि पूरा रिजल्ट आपको एक साथ नहीं मिलेगा अगर आपके 6 या 7 subject हैं, तो हो सकता है कि 4 रिजल्ट आ गया हो, 5 रिजल्ट आ गया हो, लेकिन 1 या 2 subject रह गए हो. ठीक, तो ऐसा होता है कि 1st update जो होती है, उस में आपका ज्यादातर subject का result जो है, declare कर दिया जाता है, लेकिन 1 या 2 subject जो है, वो रह जाते हैं. तो उस स्थिति में आपको इंतदार करना होता है, अभी और भी अपडेट आएंगी, 10 या 12 अपडेट कम से कम आती ही आती है, जिन में हर बच्चे का result वो declare कर दिया जाता है, ठीक, तो अब आप देखेंगे कि 4 या 5 दिन में एक और अपडेट आएगी, फिर 2 या 3 दिन में ए इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे, आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं, यही फॉर्म आपको भरना है, इसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उसको डाउनलोड करके प्रिंट करवा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी, मैं समझा देता हूँ कि इसमें रूल और रेगुलेशन क्या है, किस तरीके से आपको फॉर्म फिल करना है और कैसे करना है, ठीक है, तो सबसे पहले तो अपना नाम लिखना है, नाम आप लिख सकते हैं, ठीक, उसके बाद अपना प्रोग्राम जो है, वो लिख सकते हैं, अपन address, pin code, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, अपना mobile number और landline number आप लिख सकते हैं, month and year of the examination, जिस year का, और month में आपने exam दिया है, वो लिखना है आपको, आपका examination center code क्या था, ठीक, आपका आपका hall ticket होगा, तो उसमें से आपको पता चल जाएगा, ठीक है, और address of the examination center, ये दोनों चीज marks, ठीक, इसकी subject का आपको भरना, आपके दो subject में कम marks है, जिनके आप re-evolute करवाना चाहते है, re-checking करवाना चाहते है, तीन के, चार के, जितने के भी, तो वो आपको एक एक कर गया, आपको line बारी से लिखना होगा, ठीक, ये मेरा course code है, जैसे मेरा, अगर FST 01 है, ये मेरा course code और उसमे marks मेरे 20 आए, तो वो आपको लिखना है यहाँ पर, ठीक, उसके बाद, the fee for re-evolution of answer script is rubies 750, 750 रुपे आपको जो है, फीज भरनी पड़ेगी एक कोर्स की, यानिका अगर आपने दो कोर्स का re-evolution करवाना, re-checking करवाना है, तो 1500 रुपे आपको फिर जमा करवाने प है, उसके 30 दिन के अंदर आपको यह form submit कर देना है, ठीक, 30 दिन के अंदर, 30 देस के अंदर, ठीक, यह बात आपको पता है, आप यहाँ पर लिख देंगे, कितने subject का लिखार आना है, दो, एक और उतना प्राइज आपको देना है, total amount यह रहा, demand draft जो भी आपने बनाया है, औ बैंक का, जो भी बैंक का issue किया हुआ है, बैंक का नाम यह सब, और signature आपका, ठीक, यह सब जीए, बैंक का details होगी, उसके बाद rules and regulation भी लिखे हुए यहाँ पर, तो उनको भी आप पढ़ दीजिए, the request for re-evolution by the student must be weighed within one month of declaration of his result, जैसा कि मैंने बचाया, एक महीने के अंदर आ गया IGNU website पर, उससे 30 दिन गिने जाएंगे, ठीक, आशा नहीं है कि आपने, आपने जिस दिन से गिनना सरू किया, या आपने जिस दिन से देखा, ठीक, अगर IGNU की website पर 15 फरवरी को रिक्लेयर किया गया है, तो उससे आप 30 दिन कॉन्पलिट कर लिए, कि उतना समय आपके पास है, रियेवलुईशन का फॉर्म भर के समिट करने के लिए, ठीक, उसके बाद, आफ्टर रियेवलुईशन, तब बैटर ऑफ टू स्कोर्स ऑफ औरिजिनल मार्क्स ग्रेड और मार्क्स ग्रेड विर बी कंसीडर, यानकि अगर देखिए, अगर आपने, आपके मार्क् करवाया, और उसमें आगया आपके 70 मार्क्स, तो आपका 70 मार्क्स जोड़े जाएंगे, कि आपके 100 में से 70 है, लेकिन अगर ऐसा हुआ कि आपके 40 मार्क्स थे, और जब आपने रियेवलुईट करवाया, रियेवलुईट करवाया, तो 30 ही रह गया है, तो फिर भी आप चि रियेवलुईट का रियेवलुईट भी इगनु की वेबसाइट पर आता है, जैसे ही आएगा, तो इसके बारे में आपको अपडेट जो है, वो दे दूँगा, ठीक, तो इगनु की वेबसाइट पर आपको आजाएगा, तो इगनु की वेबसाइट पर आपको आजाएगा यहीं कि 30 दिन के अंदर जो है result भी आ जाता है लगबग आप मान के चलिए एक महीने के अंदर result आ जाएगा उसके बाद re-evolution is permissible in term and examinations only यहीं कि सिर्फ जो term and examinations जो होते हैं जो जून में होते हैं और December में होते हैं सिर्फ उनी का ही re-evolution आप करवा सकते हैं प्रोजेक्ट का नहीं करवा सकते हैं प्रैक्टिकल का नहीं करवा सकते हैं लाइब कोर्सिस का नहीं करवा सकते हैं ठीक ना assignment और seminar इन सबका ठीक on the top of the envelope जो आप envelope जमा करवाएंगे उसके top में लिखा हुआना चाहिए application form for re-evolution of answer script जिस तरह से इन्हों ने लिखा हुआ है ठीक आप लिख सकते हैं विल्कुल the application form duly filled in may be sent to the following address except CPE and DPE program सिर्फ CPE और DPE program को छोड़कर बाकी सबको इन इन centers में जो है जमा करवाना है यह है जहां पर आपको जमा करवाना है ठीक और इसके बाद फिर all examination center यह साप आप चेक कर सकते हैं जैसे कि मैंने बताया आपको की आपको आउन्डोड कर लीजे इसको और यह list जो है पूरी की पूरी आप चेक कर सकते कि आपका इसके अंदर की हाथ पर पढ़ रहा है ठीक तो आप इसको चेक कर सकते हैं अगर इसके अलाबा आपको रिजल्स पूरा क्यों नहीं आया तो रिजल्स पूरा आपका इसलिए नहीं आया क्योंकि रिजल्ट जो है इग्नु में updates में आता है तो एक बार में पूरा बात की वीडियो अगर आपको पसंदे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेयर कीजिए वीडियो पूरी देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद